क्यों मेरे हस्बैंड भी आए ऑफलाइन में? क्योंकि आपको कोई डिस्ट्रीब्यूटर लड़की से बात करता ही नहीं, कोई रिटेलर लड़की से बात करेगा ही नहीं। It's a very male chauvinist and very male dominated industry. Innerwear offline, innerwear industry बहुत देसी हैं, बहुत क्लोज्ड माइंडसेट है, वो उनको नहीं लगता कि वो धंधा लड़की के साथ कर सकते हैं।
ऐसा सारे ब्रांड्स के साथ है? अच्छा, और ऐसा क्यों है? आपने जो रिटेलर का बोला, तो अल्टीमेटली रिटेलर तो फीमेल से ही डील कर रहा है, एंड कस्टमर तो उसके फीमेल ही है, बट वो इधर से किसी मेल से कनेक्ट करना चाहता है।
एग्जैक्टली, खरीद, दैट्स राइट.
अपने ब्रांड के लिए बहुत कन्विक्शन है आप में, प्लस लोगों के रिजेक्शन की परवाह नहीं है आप।
दस साल का स्ट्रगल, दस साल की लर्निंग, दस साल की रिजेक्शन और बहुत सारी मेहनत।
हम्म। आज एक बार फिर से हम बैठे हैं Shark Tank के एक और कंटेस्टेंट, जिनको Shark Tank से फंडिंग भी मिली है, Richa from D'chica। ये थोड़ा सा राइमिंग टाइप हो गया, Richa from D'chica, ठीक है।
Thank you so much. या इनफैक्ट जब नमिता और विनीता हम साथ में when we were standing there और हमारा लोगो भी था, so we were wearing clothes also like that which was complementing the brand colours.
हम्म।
तो ऐसे लग रहा था कि तो बिल्कुल ही कोरिलेटेड है ब्रांड कलर और the whole Shark Tank team that we have. So या
हाँ, वहाँ पे जो सारे कपड़ों के कलर थे आपके स्पेलिंग से मैच कर रहे थे।
<laughs> यस यस, हमारा brand logo was so colourful, तो हम लोगों ने वैसे ही सारे कलरफुल थे सारे के सारे।
हाँ। हम्म। मुझे सबसे पहले ये बताइए कि लास्ट में अमन ने एक चिट्ठी दी थी, वो क्या था?
हाँ जी। Uh, so that was a very sweet gesture जो अमन जी ने डाला था। सो, uh, इनिशियली व्हेन हम Shark Tank में डिस्कशन कर रहे थे तो उनको इतना समझ नहीं आया था about the brand and, uh, he was, he wanted to back out. So that's when my co-founder, she has a daughter, उनकी बेटी है ग्यारह साल की, तो वो बहुत बड़ी फ़ैन है, uh, अमन जी की।
हम्म, ठीक है।
तो उन्होंने कहा कि, वानी दी ने कहा कि आप, uh, आप प्लीज़ आप आउट तो हो रहे हो बट मेरी बेटी आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है। तो उन्होंने कहा ठीक है। देन उन्होंने उसके लिए एक ऑटोग्राफ लिख के दिया, एक जेस्चर डाला, तो वो था उसके अंदर।
अच्छा, ओके ओके, ये एक सस्पेंस बन गया था लास्ट टाइम में दिया था।
हाँ जी। अच्छा हाँ।
ओके, ठीक है।
<laughs> But that was very sweet of him. उन्होंने एक छोटा सा जेस्चर डाला और उन्होंने ये भी मेंशन बड़ा फनी तरीके से कहता है उनको, मैं आ नहीं रहा हूँ आपके पास एज अ पार्टनर, बट आप मेरे बोट्स के हेडफोन्स खरीदना मत छोड़ना।
हम्म, हम्म, ठीक है।
<laughs>
अच्छा, अ, Richa, हम Shark Tank में जो जो आपको, आप लोगों के साथ हो वो सब बात करेंगे, बट उससे पहले थोड़ी सी मैं जर्नी जानना चाहूँगा, ये D'chica शुरुआत कैसे हुआ, क्यों हुआ, और आप और आपके को फाउंडर दोनों ही वुमेन एंटरप्रेन्योर हैं, तो बीइंग ए वुमेन एंटरप्रेन्योर ये जर्नी कैसी रही?
जी। So being a women entrepreneur, जैसे आपने बोला, यही एक बहुत स्ट्रॉन्ग, uh, सेंटेंस कह सकते हो आप है, क्योंकि एक वुमेन के लिए आप, uh, को सब कुछ करना पड़ता है, आपको सोशली प्रेजेंट होना पड़ता है, फैमिली के लिए प्रेजेंट होना पड़ता है, business में क्योंकि इतना डिमांडिंग है उसके लिए प्रेजेंट होना पड़ता है, तो आपको सब कुछ करना पड़ता है। एंड एज वुमेन हम लोगों ने अपना, मैं ट्वेंटी थ्री इयर्स की थी जब मैंने पहले एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करी थी। uh, मेरी co founder was in her thirties as well. तो हम लोगों ने ऐसे स्टार्ट किया वी उनकी डॉटर हुई थी तो हमने हम पहले किड्स वेंचर में थे तो हमने किड्स वेंचर में कुछ चार पाँच साल अपने uh, काम किया एंड we realise कि जो हम कर रहे थे किड्स वेंचर में वो एक बहुत ही स्केलेबल इंडस्ट कंपनी नहीं ब्रांड नहीं बना पाएंगे।
हम्म हम्म।
वो उसके अंदर जो भी प्रोडक्ट था वो कमोडिटी business की तरह हम चला रहे थे।
ठीक है।
सेकेंडली उसके बाद हमें रियलाइज़ हुआ कि जो भी हम कर रहे थे ना वो एक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर रहा था किसी भी उसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री का।
हम्म
तो 2018 में हमें रियलाइज़ हुआ कि नहीं ये जो हम कर रहे हैं इसका हमें कुछ और एक बिगर मोटिव बिगर विजन ढूंढना चाहिए।
हम्म।
तब हमने इसमें और ध्यान दिया और रिसर्च करी और रियलाइज़ किया कि उसी किड्स कैटेगरी के अंदर हमारे पास एक सेगमेंट है जो है एट इयर्स से लेकर एटीन इयर्स तक, वो जो किड्स कैटेगरी के अंदर आता है, पर वो बिल्कुल भी कोई भी ब्रांड या कोई भी इंडस्ट्री उसको केटर नहीं कर रही, टैप नहीं कर रही, उस पर ध्यान नहीं दे रही है। जब हमने उसके अंदर डीप डिग करा और रिसर्च करी, हमें पता चला क्योंकि हम ऑलरेडी डिजिटल इंडस्ट्री के अंदर थे और हमें रिटर्न्स के बारे में, business के ऑपरेशंस के बारे में समझ थी, तो हमने रियलाइज़ किया कि इस कैटेगरी में अगर हमें घुसना है तो हमें एक ऐसा प्रोडक्ट लाइन ढूंढना चाहिए जो ऑपरेशनल फ्रेंडली हो, business के लिए प्रॉफिटेबल होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तब हमने inner वेयर के बारे में रिसर्च करी और हमें रियलाइज़ हुआ और हमने लोगों से बात करी, समझा, मार्केट रिसर्च करी और देखा कि अवेलेबिलिटी उस inner वेयर की उस एज ग्रुप के लिए है ही नहीं। अगर आप उस टाइम बैक इन 2019 देखते, आप अमेज़न में जाते या किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में जाते और बिगिनर ब्रा डालते या ट्रेनर ब्रा डालते, वो कीवर्ड ही नहीं अवेलेबल थे। लोग उस पर्टिकुलर एज ग्रुप के inner वेयर के नाम ही नहीं, सम कीवर्ड्स ही नहीं पा पा रहे थे। उनको एक स्पोर्ट्स ब्रा की तरह यूज़ कर रहे थे। जो बड़ी लड़कियां जो तीस साल की फ़ोटोज़ डाली है, थर्टी फाइव ईयर्स की फ़ोटोज़ में ब्रास पहनी हुई थी, वो मदर्स ढूंढ रही थी अपने बच्चों के लिए। तो उस टाइम क्या हो रहा था, उस एज ग्रुप के लिए या तो मदर्स womenswear के छोटे साइजेस के लिए जा रही थी या किड्स वेयर के बड़े साइजेस के लिए, जिसकी अवेलेबिलिटी ऑलरेडी बहुत कम थी। अगर आप बड़े ब्रांड्स देखते जैसे एच एन एम हो गया या मार्क्स एंड स्पेंसर्स हो गया, उसमें भी उनके इतने बड़े स्टोर्स में बहुत ही छोटा सेक्शन अवेलेबल था उस पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए, और वो भी बहुत बेसिक और वेनिला डिज़ाइंस जो इस पर्टिकुलर एज ग्रुप से कोरिलेट और अ, नहीं रेजोनेट ही नहीं कर रहा था।
हम्म।
तो वो कैटेगरी हमने समझी और उस कैटेगरी के लिए हमने एक inner वेयर बनाया जो हमारा कोर प्रोडक्ट आज भी हमारा बेस्ट सेलर है। और उसकी हमारी inner वेयर कैटेगरी है जिसमें हमारे ब्रास, पैंटीज़ है। हम बहुत ही स्ट्रांगली सस्टेनेबल पीरियड केयर पे वर्क करते हैं, जो हम प्रमोट करना चाहते हैं इस आज की जो बहुत ही इको फ्रेंडली और सस्टेनेबिलिटी इको कॉन्शियस जनरेशन है उनके लिए, जहाँ पे हम रीयूजेबल पीरियड पैंटीज़ और सैनिटरी नैपकिन्स बनाते हैं।
हम्म।
तो वो उस तरीके से हमने रिसर्च करी और मेक श्योर करा कि ये एक इतना बड़ा वाइट स्पेस है ऐसा नहीं है कि इनरवेयर लोग बनान ब्रांड्स नहीं है और बहुत सारे ब्रांड्स हैं, जॉकी एंड एमर जैसे बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो कर रहे हैं, बट कोई भी इस पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए स्पेसिफिकली नहीं बना रहा।
ओके।
तो वो एक चीज़ जो हम अपनी ब्रांड कम्युनिकेशन के साथ और कनेक्ट बना रहे हैं, उस पर हमारा ज़्यादा इन, अ, वो इनिशिएटिव रहता है।
तो क्या इसी एज ग्रुप के लिए आप प्रोडक्ट बना रहे हो?
जी, सो हमारा नहीं, हमारा रहता है टेन इयर्स से लेकर अंडर ट्वेंटी फाइव तक, जिसमें हमारा टीन गर्ल्स आता है और यंग वुमेन आता है।
इससे ऊपर नहीं, इससे नीचे नहीं? ओके। हम्म,
तो हमारा जैसे हम दोनों सेक्शंस में बेचते हैं, हम किड्स सेक्शन में भी बेचते हैं और हम विमेन सेक्शन में बेचते हैं, जहाँ पे हमारा एट टू सेवनटीन ईयर्स हमारा टीन गर्ल्स में आता है और एटीन टू अंडर ट्वेंटी फाइव हमारा यंग वुमेन कैटेगरी के अंदर आता है।
हम्म, ओके, ठीक है। मार्केटिंग कैसे करते हो अभी आप? मतलब, अ, ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, ये थोड़ा सा किसी प्रोडक्ट से कैटेगरी थोड़ी हटके है, तो क्या बहुत सोचना पड़ता है, बहुत प्लान करना पड़ता है कैसे मार्केटिंग करें हम इसको?
बिल्कुल। मार्केटिंग एक बहुत बड़ा पार्ट रोल प्ले करता है हमारे business में।
हम्म,
जैसे आपने सही कहा कि ये एक ऐसी कैटेगरी, ये कैटेगरी एग्जिस्ट करती है मार्केट में, बट इसका, इस ब्रांड का या डीचिका का चैलेंज ये है या इस कैटेगरी का चैलेंज ये है कि आपको लोगों को इन्फॉर्म करना है कि ये कैटेगरी आपके लिए अवेलेबल है।
हम्म,
उन जेंजीन्स को कम्युनिकेट करना है कि आप लोगों के लिए प्रोडक्ट एक ब्रांड है डीचिका जो आपके लिए बना रहा है।
हम्म,
आपको विमेंस अपने मदर्स के ब्रांड्स के, अपने सिस्टर्स के ब्रांड्स के लिए नहीं जाने की ज़रूरत, एक ब्रांड है जो आपके लिए प्रोडक्ट बना रहा है। वो कम्युनिकेट करने के लिए एक बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बिल्डिंग हम करते हैं, जिसमें हम फोकस है, बहुत अलग तरीके से करते हैं, जिसे हम डुअल कम्युनिकेशन कहते हैं, जहाँ पे अगर आप, जैसे मैंने अपने एज ग्रुप दो हिस्सों में डिवाइड किया है, आठ साल से लेके सत्रह साल की लड़की के लिए जो भी डिसीजन मेकिंग होती है वो एक मदर करती है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
फ्रॉम मूविंग फ्रॉम अठारह साल टू अंडर ट्वेंटी फाइव एक लड़की जनरली खुद अपने डिसीजन मेकिंग इनरवेयर की करनी शुरू करती है।
क्या ऐसा है कि टिल सत्रह साल मदर डिसाइड करती है आज के टाइम में भी?
बिल्कुल करती है, बिल्कुल करती है। सो, आज के टाइम आपने बहुत सही बोला, आज के टाइम भी करती है, क्योंकि मदर आपको, आप सेलेक्ट कर लेते हो प्रोडक्ट, ठीक है, आपको पता है हर लड़की की अपनी चॉइसेस बहुत स्ट्रांग हैं आज की डेट में, उनको पता है उनको क्या चाहिए।
हम्म, हम्म,
दैट्स वाई वी सेड कि हम आपके लिए बना रहे हैं, क्योंकि उनके लिए बनाना, क्योंकि अगर मदर ही सारा डिसीजन लेती तो वो अपने ब्रांड से लेके बन-, दे सकती थी, राइट।
हम्म, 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 हम्म,
वो इसलिए वर्क नहीं कर रहा क्योंकि जो लड़की है वो अपने ब्रांड डीचिका में जाती है, अपना सेलेक्ट करती है, and the mother takes the final call
okay.
that whatever she wants to buy is that appropriate according to the pricing, according to the cut, style, everything.
hmm,
अब जैसे हमारे रेंज में अगर आपकी बेटी से फॉर एग्जांपल दस साल की है तो हम एक चौद हम एक उन्नीस साल के लिए भी ब्रा बना रहे हैं, उन्नीस साल के लिए भी प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो वो एक सिलेक्शन होता है।
हम्म, हम्म।
हमारे पास बेसिक चार पांच कलर जो स्किन वाइट ब्लैक है, हमारे पास कुछ प्रिंट्स भी है।
हम्म।
तो लड़की का चॉइस है, she has the choice to select what she wants and then the final purchase is done from the mother.
hmm.
ये होता है दस साल से सत्रह साल तक की लड़की का, और उससे आगे वो खुद अपने परचेसेस करते हैं। बट इन that also सत्रह साल से अंडर ट्वेंटी फाइव जो पीरियड केयर प्रोडक्ट्स हैं उसमें उस एज ग्रुप में भी मदर्स और पेरेंट का इनपुट रहता है।
हम्म। ओके।
तो जब हम ब्रांड कम्युनिकेशन करते हैं और मार्केटिंग करते हैं तो हमारे जो एड्स हैं वो उसी तरीके से डिवाइडेड होते हैं। जो परफॉर्मेंस मार्केटिंग है, जो purchase centric, sales centric ads होते हैं वो बहुत पेरेंट सेंट्रिक होते हैं।
हम्म।
जो ब्रांड कम्युनिकेशन या ब्रांड कनेक्ट के लिए होता है, जैसे फॉर एग्जांपल सोशल मीडिया हो गए या जो हमारे इन्फ्लुएंसर्स हो गए, वो हम मेक श्योर करते हैं कि वो टीनेजर्स को अट्रैक्ट करे।
हम्म।
So the information about the product, the community building happens to the teenagers and the young women.
okay. hmm.
But when it comes to a conversion for sale, we target the parents for that.
और अभी ऑनलाइन ही आप ज़्यादा कर रहे हो?
बिल्कुल ऑनलाइन कर रहे हैं। हमारा एक बहुत छोटा सेक्शन नहीं, हमारा एक छोटा सेक्शन है जिसमें हम जनरल ट्रेड से ऑफलाइन में भी पेनिट्रेट कर रहे हैं।
पूरी तरीके से ऑनलाइन? हम्म।
So that is a very small and it's a very slow brick by brick building vertical that हम जो कर रहे हैं, तो वो हमारा कुछ दस परसेंट ऑफ द business वहाँ से आता है।
तो अभी आपकी मेजर business मतलब मेजर से शायद टीयर वन में होगी, क्या टीयर टू टीयर थ्री में भी ऐसे ऑनलाइन लेते हैं इस एज ग्रुप में?
यस, बिल्कुल आता है। इनफैक्ट फ्लिपकार्ट टीयर टू टीयर थ्री को फोकस करता है और जियो मार्ट करते हैं।
हम्म।
एंड they हम लोगों को अभी इनफैक्ट रिसेंटली हम लोगों को एक पूरा अकाउंट मिला है फ्लिपकार्ट में, और वो लोग हम इनफैक्ट बैंगलोर उनसे मिलके आए हैं और उन्होंने बोला है कि हम लोगों को आपका सेल्स अमेजोन को, क्योंकि अमेजोन हमारा मैक्सिमम सेल जनरेट करके देता है, तो we want to meet Amazon and they, और हम लोग उस तरीके से रेंज बना रहे हैं।
हम्म। ओके।
तो अगर आप हमारा प्रोडक्ट रेंज देखेंगे तो हमारे पास एक वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की भी ब्रा है और एक six ninety nine, seven ninety nine rupees की भी ब्रा है।
हम्म।
तो मिंत्रा, जियो के लिए एक certain segment of product selection होएगी, अमेजॉन के लिए एक सर्टन सिलेक्शन प्रोडक्ट सिलेक्शन होएगी, मिंत्रा, फ्लिपकार्ट और जियो के लिए एक सर्टन सिलेक्शन होएगी, ऑफलाइन के लिए एक सर्टन सिलेक्शन होएगी, एक्सपोर्ट के लिए हमारी एक सर्टन सिलेक्शन होती है।
हम्म। Okay.
But we make sure that that's the whole strength of D'chica कि हम लोग उसी पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम में एज ग्रुप के लिए हर इकोनॉमिक लेवल पे पूरा पिरामिड कवर करे, कि मेक श्योर करे कि इंडिया में जो भी लड़की है इन द कमिंग ईयर्स, अगर उसको इनर वेयर खरीदना है, she knows where to go and that is D'chica.
Okay. और अ, जैसे जॉकी है या और भी कुछ ब्रांड्स हैं कॉम्पिटिटर्स?
एनामर है, जॉकी है, जो हमारे हमारे कंपेटिटर्स है, जैसे आप कह सकते हैं, जैसे अमेज़न में टीन सेगमेंट में या यंग वुमेन सेक्टर में हमारे we compete with Jockey and Enamor, so we are the third best selling brand on Amazon currently.
ओके। हम्म। हम्म। Okay, और अमेज़न पर ही क्यों, बाकियों पे कम क्यों?
सी, हर मार्केट प्लेस का एक एथो होता है, एक कस्टमर बेस होता है कि क्या वो मार्केट प्लेस किसको फोकस कर रही है।
हम्म। हम्म।
अमेज़न एक यूटिलिटी और एसेंशियल प्रोडक्ट मार्केट प्लेस है। That's how Amazon has built themselves as.
Hmm.
Similarly अगर आप मिंत्रा देखोगे, it's a women fashion focused market place, ठीक है।
हम्म।
Ajio has a different you know aura to the marketplace और customer that is है।
हम्म।
Flipkart is something different. तो हर मार्केट प्लेस एक अपना टीजी कह लो या डेमोग्राफिक सेट करती है जो वो प्रमोट करती है, तो उनका मैक्सिमम सेल्स वहीं से आता है। इसीलिए अमेज़न का मैक्सिमम फोकस इन एसेंशियल्स में होता है और यूटिलिटी बेस्ड प्रोडक्ट्स के लिए होता है।
क्या कट्स में भी डिफरेंस होते हैं? अमेज़न क्या कट लेता है?
मोर और लेस सेम होते हैं।
हम्म।
मिंत्रा के मेजर खेल तो लॉजिस्टिक्स का होता है, ठीक है।
ओके।
मोर और लेस जित और जो कट होते हैं ना, कमीशंस होते हैं, वो ब्रांड टू ब्रांड उसके business टू business सेल्स पे डिपेंड करता है।
अच्छा, सेल्स अगर ज़्यादा है तो कम कट होगा?
Absolutely, absolutely.
hmm.
And sometimes it also is a very difficult कि जो भी नया ब्रांड है वो कई बार उन मार्केट प्लेस में लिस्ट होने के लिए, एक होता है लिस्ट होना, एक होता है लिस्ट होने के बाद उसकी विजिबिलिटी क्रिएट करना।
हम्म। हम्म।
क्योंकि टॉप में अगर आप एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट बेच रहे हो और उसमें दस हज़ार लोग ऑलरेडी वो प्रोडक्ट बेच रहे हैं, आप टॉप में आने के लिए क्या चैलेंजेस हैं और क्या आपको करना है, वो एक अलग स्ट्रगल है और एक अलग स्ट्रैटेजी है जो आपको क्रिएट करनी पड़ती है।
हम्म।
एंड वो ओवर द टाइम भी कर सकते हो और you have to be the right bang on की स्ट्रैटेजी वाइज की कैसे आप उस प्रोडक्ट को ऊपर लाके उस पर बेस्ट सेलर बना सकते हो।
ओके। Richa, Shark Tank पर पहुंचने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड जानना चाहूँगा, मतलब फाइनेंस वाइज कैसा, मिडिल क्लास, अपर क्लास, कैसा बैकग्राउंड है?
फाइनेंस वाइज अगर आप आज की डेट पे बोलो तो काफ़ी अच्छा है, बट अगर आप, जब मैंने स्टार्ट किया तो ज़ीरो से ही स्टार्ट किया था।
हम्म।
मैं क्रिएटिव बैकग्राउंड से हूँ, क्रिएटिव बैकग्राउंड है।
जीरो मतलब? क्रिएटिव बैकग्राउंड।
मैंने अपनी graduation Pearl Academy fashion business में करी थी और मैं डीचिका के लिए भी क्रिएटिव डायरेक्टर हूँ, जहाँ पे मैं प्रोडक्ट क्रिएट करती हूँ, अ, उनकी ब्रांडिंग पे देखती हूँ, सप्लाई चेन करती हूँ।
हम्म। ठीक है।
सो बेसिकली मेरा फोर्टे है प्रोडक्ट डेवलपमेंट और रिसर्च।
हम्म। हम्म।
तो बट क्योंकि हम एंटरप्रेन्योर्स हैं और क्योंकि हमको सब कुछ करना पड़ता है, तो uh, मैंने नंबर्स, मैंने डेटा बहुत ही हार्ड वे सीखा है, ओवर द टाइम सीखा है, बिकॉज क्योंकि ओवर द टाइम हमें रियलाइज, मुझे रियलाइज़ हुआ कि अगर मुझे डेटा पढ़ना नहीं आएगा, मुझे नंबर समझ में नहीं आएंगे, मैं नंबर पे अपनी बारीकी नहीं दिखाऊंगी और मैं बैंग ऑन नहीं होंगी, तो मेरा डिसीजन मेकिंग स्लो हो जाएगा और मैं नहीं परफॉर्म कर पाऊँगी जिस रफ्तार में मुझे परफॉर्मेंस देने की ज़रूरत है ब्रांड के लिए।
हम्म। हम्म।
और उसके वजह से अगर मैंने वो कोप अप नहीं किया या मैं उस पर पीछे रह गई तो उसके वजह से मेरा ब्रांड सफ़र करेगा।
हम्म।
और डीचिका मेरे लिए सब कुछ है, तो मैं उसके लिए कितना, और ओवरऑल भी एंटरप्रेन्योरशिप एक कांस्टेंट लर्निंग है, ठीक है, उसके लिए आप नहीं कर सकते।
ठीक है। हम्म, एब्सोल्युटली।
और क्यों वो कांस्टेंट लर्निंग इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि जो आपने स्टार्ट किया है, आप इतने पैशनेट होते हो, आप इतने दिल से स्टार्ट करते हो, इतने बारीकी से उसको ग्राउंड लेवल से उठाया होता है कि आप कोई भी एक भी मौका नहीं छोड़ते उसको ग्रो करने के लिए। तो आप ग्रो करना है तो आपको लर्न करना है कॉन्स्टेंटली।
हम्म, हम्म। ओके।
तो uh, मेरी को फाउंडर वानी uh, वो बहुत स्ट्रांग है फाइनेंस में, and in fact she is also not from the finance background. उन्होंने भी जर्नी में ही समझा और लर्न किया है।
ओके।
आज हम एक पोजीशन में हैं कि हम अपनी एम आई एस खुद बना लेते हैं अगर फाइनेंस वाले भाई साहब नहीं होंगे तो।
हम्म, हम्म,
तो वो लेवल हम एक एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी बना देता है एक इंसान को।
हम्म। मैं बैकग्राउंड इसलिए पूछ रहा था कि अगर आप मिडिल क्लास से हो तो ये एक ऐसी कैटेगरी है, शायद ऑब्जेक्शन भी काफ़ी आए होंगे कि किस कैटेगरी में यही काम करना है, कोई दूसरा काम कर लो, ऐसा कुछ होता है क्या? क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि मैं एक मिडिल क्लास से पला बड़ा हूँ।
हम्म।
हमने एक मूवी देखी थी पैडमैन, अक्षय कुमार वाली, तो उस मूवी को देख के समझ में आया कि समाज में वुमेन्स के लिए जो inner वेयर या अंडरगारमेंट या पैड्स के लिए होते हैं, बातें नहीं होती हैं, और जो बात करता है उसको थोड़ा अलग तरीके से देखा जा सकता है, ये कैसे गंदी बात कर रहा है।
हाँ, हाँ जी, हाँ, हाँ, हाँ।
तो क्या ऐसा कुछ होता है?
ये बहुत इंटरेस्टिंग बात आपने करी है और ये हुआ था बट फैमिली में नहीं हुआ।
हम्म।
फैम हम ऑफिस में पहले, क्योंकि हम किड्स कैटेगरी कर रहे थे तो उसमें कुछ इनरवेयर का सच नहीं था।
हम्म।
अचानक से ऑफिस में लड़के, क्योंकि मिडिल लेवल स्टाफ था हमारे पास, तो अचानक से ब्रा पैंटी ये सब शुरू हो गया। तो ऑफिस में सब पहले तो ऐसे हिचकिचाने लग गए कि ये क्या है, कैसे बात करें, मैम से कैसे डिस्कस करें।
हम्म।
But over the period of time जब आपको करना ही यही है और आप दिन के आठ घंटे यही कर रहे हो और यही आपका ब्रेड बटर है, then it's easy.
हम्म, हम्म, hmm.
In fact मेरी जो um, जो वानी है, मेरे साथ मेरी फैमिली में इतना मेजर प्रॉब्लम नहीं हुआ था, uh, क्योंकि हम न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं। uh, मेरी सिस्टर इन लॉ जो है उनकी uh, जयपुर में फैमिली बेस्ड है।
हम्म।
एंड uh, हम लोग जब बात करते हैं तो जब हमने सस्टेनेबल पीरियड केयर लॉन्च किया था और हमने बात सस्टेनेबल पीरियड केयर बेसिकली हमारी reusable period panties, Reusable sanitary napkins कि आपको डिस्पोजेबल कर, डिस्पोज करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको यूज़ करें, वो absolutely leak proof and very hygienic.
ये, ये क्या होता है? okay.
आप उसको यूज़ करें, उसको वॉश करें, क्लीन करके सुखा के दोबारा यूज़ कर सकते हो।
हम्म।
तो वो हम रेंज करते हैं। तो उसमें डिस्कशन जैसे होती थी कि आपका वो फ्लो इतना ले लेगा, उस वो लीक तो नहीं होगा। तो वो हम डाइनिंग टेबल पे बैठ के वो डिस्कशन होनी शुरू हो गई।
ओके।
तो वो middle class family and that is also in fact मैंने Shark Tank में आपने भी देखा होगा जो बात में बाइट्स आती हैं, मैंने यही मेंशन किया है कि हम एक्चुअली डीचिका का एक बहुत मेजर, जहाँ पे हम कम्युनिटी, कम्युनिटी बिल्डिंग की बात करते हैं, वो एक बे-, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ पे हम ये टैबू, अ, हटाना चाहते हैं सोसाइटी में से।
हम्म।
अगर आप देखेंगे हमारे सोशल मीडिया में हम लोगों ने लड़कों से बात करवाई है मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में, हमने, अ, फादर्स का वीडियो क्लिप रील बना के डाली है, which has, which has got a huge amount of, uh, engagement.
हम्म। ये बात करवाई है मतलब ये कैसे क्या?
सो बेसिकली हमने एक, uh, एक इन्फ्लुएंसर थे, uh, मेल इन्फ्लुएंसर, उनकी डॉटर थी और उनसे हमने बात, उनसे हमारा एक, uh, इंटरेक्शन और कोलैबोरेशन रहा था जहाँ पे he was promoting and talking about the reusable period panty, okay, which was very very, uh, you know, um, उसका बहुत अच्छा एंगेजमेंट आया था।
हम्म। okay.
It was accepted in the social media and हमारा कॉन्स्टेंटली सोशल मीडिया पे रहता है कि किस तरीके से डीचिका के थ्रू हम ये सोशल टैबू पे यू नो, uh, हटाना चाहते हैं, हम खुल के बात करना चाहते हैं कि पीरियड, uh, या हो गई या मेंस्ट्रुअल हेल्थ हो गई, ये एक कमरे में बंद होके बात करने की ज़रूरत नहीं है।
और खुल के बात कर पाए।
मतलब क्यों एक फादर अपनी बेटी के लिए सैनिटरी प्रोडक्ट्स नहीं ला सकता, या क्यों एक फादर अपनी बेटी के लिए एक बिगिनर ब्रा नहीं ऑर्डर कर सकता? कर सकता है ना।
हम्म।
क्या एक भाई अपनी बेटी के लिए सैनिटरी नैपकिन लेने क्यों नहीं जा सकता? अगर लड़की, अ, अनकंफर्टेबल है या उसको क्रैम्प्स आ रहे हैं या वो पेन में है, तो क्यों एक फादर या एक लड़का फ्रेंड स्कूल का स्कूलमेट है या एक ब्रदर है, वो क्यों नहीं समझ सकता कि उसको क्यों दर्द हो रहा है? उसको क्यों बोलने की ज़रूरत है कि मेरे पेट में दर्द नहीं हो रही या मेरे पेट में मुझे, मैंने कुछ खा लिया इसलिए मुझे दर्द हो रहा है। उसको पीरियड है, उसको पीरियड क्रैम्प्स हो रहे हैं and that's about it.
Hmm.
And that is a very normal scenario. I think जब हम स्कूल्स में भी जा रहे थे और हमें, अ, बहुत लोगों ने, बच्चों ने इनफैक्ट बोला, लड़कियों ने, कि लड़के क्यों नहीं बैठे इस सेशन में, उनको भी पता होना चाहिए ना मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में, तभी तो वो इक्वालिटी ऑफ कॉन्वर्सेशन होगी।
हम्म।
So that is also a very big role जो डीचिका एक प्ले करता है in their, uh, social responsibility apart from selling a product.
hmm.
जहाँ पे हम एज डीचिका हम एक प्रोडक्ट बना रहे हैं, हम प्रोडक्ट, uh, इंडस्ट्री में दे रहे हैं जिसकी ज़रूरत है, जिसकी अवेलेबिलिटी है। बट उसके अलावा एक बहुत बड़ा रोल हम उस तरीके से प्ले कर रहे हैं जहाँ पे हम ये सोशल कॉज पे वर्क करते हैं, जहाँ पे हम मेक श्योर करें कि ये जो एक टैबो है, जो इंडस्ट जो दुनिया में सब लोग बात कर रहे हैं इसके बारे में, क्यों मूवीज़ आजकल सोशल कॉज पे बन रही है, क्योंकि that is the need of the hour, और कोई तो करेगा बात, किसी को तो वो हटाना है।
हम्म। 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 आपको क्या लगता है क्यों बात नहीं होती है, क्यों लोग छुप के बात करते हैं?
क्यों छुप के बात करते हैं मेरे को तो सच में नहीं समझ में आता, बट यही तरीका है जनरेशन से, ठीक है।
हम्म।
अ, मेरे को आज इनफैक्ट दो दिन पहले ही आ, मैं क्योंकि वर्किंग हूँ तो मेरे घर में मंदिर है, तो मैं अपनी जो मेरी हेल्प थी, डोमेस्टिक हेल्प, मैं लड़की थी, तो मैं उसको बोल रही थी कि आ, हफ्ते में एक बार या दो बार ना आप इसको सफाई कर देना मंदिर की एक बार। तो कहती हाँ दीदी मैं कर दूंगी, पर जब मैं डाउन होंगी ना मैं अब नहीं करूँगी। तो मैंने कहा देख मैं नहीं मानती इन सब चीज़ों को। तो वो चीज़ ना इतनी पेनिट्रेटेड है हमारे कल्चर में, जनरेशन से आप कह लो या जोग्राफिकली आप कह लो, हर तरीके से, हर वर्टिकल से इतनी पेनिट्रेटेड है कि उसको uh, निकलने में और नॉर्मलाइज होने में टाइम लगेगा।
हम्म।
और हम लोग अगर उसके बारे में बात नहीं करेंगे और डे टू डे सिचुएशन में, जैसे मैंने बोला अपने घर के अंदर डोमेस्टिक हेल्प में अगर हम उनको नहीं बताएंगे कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल है हम लोग। इनफैक्ट अभी विस्पर ने एक बहुत सुंदर एड लॉन्च किया जहाँ पे उन्होंने बोला पीरियड का मतलब हम बीमार नहीं हैं, पीरियड का मतलब हम हेल्दी हैं। तो वो जो इनिशिएटिव है जो हर कोई एट एवरी लेवल बाहर निकाल रहा है और बात कर रहा है, वो इस चीज़ को ख़त्म करने में ज़रूर हेल्प करेगा। और वो टाइम लगेगा क्योंकि जब penetration is very very deep,
हम्म।
और वो पेनिट्रेशन आई है जनरेशन से, वो कहाँ से स्टार्ट हुई इसका मैंने नहीं इतना सोचा, बट क्योंकि है जैसे कहते हैं ट्यूसडे को नॉनवेज नहीं खाना, हम नहीं सोचते कि क्या कहानी है उसके पीछे, बस नहीं खाते क्योंकि बड़ों ने बोला है।
तो हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
वो it's just one of those things.
हम्म। तो क्या आपके नियर एंड डियर या फिर आसपास पड़ोसी वालों से कभी ऑब्जेक्शन आया इस काम को लेके?
बिल्कुल भी नहीं, नहीं ऐसा कुछ कभी भी नहीं बात आई।
बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, नहीं, ओके, ठीक है, ठीक है।
<laughs> नहीं।
ये बहुत अच्छी बात आपने बोली कि आप सिर्फ प्रोडक्ट नहीं बेच रहे, आप एक अवेयरनेस भी सोसाइटी में कर रहे हो जो कि बहुत ज़रूरी है।
यस।
जो पैडमैन जैसी फिल्में हमें सिखाती हैं कि ये बात करना ज़रूरी है, लोगों को नॉलेज होनी चाहिए इस बारे में। ठीक है। अ, अब थोड़ा Shark Tank की जर्नी में बात करते हैं, कैसे पहुँचे वहाँ तक?
Shark Tank की जर्नी, Shark Tank एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जो सोनी लाइव इंडिया में लाए हैं और इवन द गवर्नमेंट बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रही है Entrepreneurship. और अब तो ऐसा हो गया है कि Entrepreneurship हवा में है, सब लोग लिटरली ब्रीद कर रहे हैं Entrepreneurship एंड uh, उसको बाहर लाना।
हम्म।
और हम लोग um, इसको Shark Tank एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी की तरह देखा जा रहा है बहुत टाइम से।
हम्म।
और हम लोग इन्वेस्टमेंट जर्नी में 2022 से थे, हम लोग इन्वेस्टेड थे मैनकाइंड फार्मा से, तो हम उस जर्नी में ऑलरेडी थे और हम ब्रांड बिल्डिंग कर रहे थे। जैसे हमने बोला हम बहुत स्ट्रॉन्ग हैं ब्रांड बिल्डिंग में। और जैसे मैंने आपसे पहले भी कहा कि ये एक ऐसा ब्रांड है जहाँ पे प्रोडक्ट तो ठीक है, अवेलेबल है, पर लोगों को पहुँचाना ये बात कि प्रोडक्ट अवेलेबल है आपके लिए, वो इन्फॉर्मेशन देनी आ, हमारे लिए बहुत ज़रूरी थी एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म में।
हम्म। हम्म।
और Shark Tank ने वो बहुत आ, हमारा एहसान कर दिया।
आसान कर दिया।
एक नेशनल टेलीविज़न में बताना कि टीनेजर्स और यंग वुमेन के लिए एक ऐसा ब्रांड है जहाँ पे उनको और कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, जो सिर्फ उन्हीं के बारे में सोच रहा है, जो सिर्फ उन्हीं के लिए प्रोडक्ट्स बना रहा है।
हम्म।
और पीरियड पैंटी सिर्फ मेटर्निटी के लिए नहीं अवेलेबल है, सिर्फ एडल्ट्स के लिए अवेलेबल नहीं है, एडोलेसेंस और टीनेजर्स के लिए पीरियड पीरियड पैंटी अवेलेबल है, रीयूजेबल पीरियड पैंटी। तो वो इन्फॉर्मेशन बाहर निकालना नेशनल टेलीविज़न पे हमें एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म दिया जहाँ पे लोगों को पता चला डीचिका के बारे में। और उसके अलावा एक और चीज़ हमें बहुत इंटरेस्टिंग हमें बाद में पता चली कि कितना ज़रूरी है एक फाउंडर का अपनी शक्ल और अपनी आवाज़ बाहर निकालना, क्योंकि एज फाउंडर्स हम ऑपरेशंस में इतने उलझे हुए होते हैं, उस ब्रांड को बनाने में इतने उलझ जाते हैं कि कस्टमर तक नहीं पहुंच पाते।
हम्म।
दो हम बहुत आ, काम करते थे, स्कूल्स में जाते थे, कॉलेजेस में जाते हैं, लोगों से इंटरेक्ट करते हैं। वो मैं पर्सनल लेवल पे इसलिए बहुत करती हूँ क्योंकि मुझे प्रोडक्ट डेवलपमेंट में वो काम आता है, क्योंकि मुझे जानना ज़रूरी है कि वो मेरा कस्टमर बेस कौन है। बट उसके अलावा ये जानना कि डीचिका की स्टोरी के पीछे या कॉन्सेप्ट के पीछे कौन है, वो कितना इम्पोर्टेंट है कस्टमर के लिए, ये हमें Shark Tank के बाद पता चला।
ओके।
तो ये हमें बताना कि जो ये प्रोडक्ट ब्रांड बना रहा है उसके पीछे हमारा अपना विजन क्या है, हमने क्यों स्टार्ट किया एज वुमेन। आप अगर आज की डेट पे देखोगे, मोस्ट नॉट अगर हम जॉकी एंड एमर को एक तरफ छोड़ दें, उसके अलावा बहुत सारे डोमेस्टिक ब्रांड्स हैं इंडिया में जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत बड़े-बड़े पी एन एल्स लेके बैठे हुए हैं।
उनके पीछे आदमी है, मेल है, जो गारमेंट इनरवेयर वुमेन के लिए बना रहा है। तो मुझे लगता है कि एक बहुत ज़रूरी है ये इन्फॉर्मेशन देना कि एक इनरवेयर या एक लॉन्जरी प्रोडक्ट आप एक लड़की बना रही है, उसको समझ है कि कौन सी फिट क्या ज़रूरत है किस एज पे, क्योंकि हम भी टीनेजर्स रहे हैं।
हम्म।
जब हम टीनेजर्स रहे थे हमारे को एक सैनिटरी नैपकिन पकड़ा दिया था जिसको देख के हम घबरा गए थे कि ये इसको हम क्या करें। उसके अलावा हमें एक लेडीज़ की एडल्ट ब्राज और एडल्ट इनरवेयर दे दिया गया था जो हमारे लिए बहुत अनकंफर्टेबल था उसको अडेप्ट करना। तो मुझे लगता है कि ये क्यों हम एक लड़की को एट इस दैट एज जहाँ पे वो वुमेनहुड में एंटर कर रही है उसको वो ट्रॉमा क्यों हम दे as mothers. So as millennium mothers we don't want to give it to that to our children.
हम्म।
तो उसके लिए हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको ईजी और मोर कंफर्टेबल और मोर कॉन्फिडेंट बनाना अपने बच्चों को, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, वो इनिशिएटिव डीचिका के थ्रू हम ऑफर करते हैं।
आपने अभी बोला कि ब्रांड बिल्डिंग में, ब्रांड बिल्डिंग में आप काफ़ी अच्छे हो, तो कुछ स्ट्रैटेजीज आप शेयर करना चाहोगे जो ब्रांड बिल्डिंग के लिए आपने यूज़ की?
हाँ जी। स्ट्रैटेजीज तो काफ़ी हम भी ऑन एंड ऑफ सीखते हैं, बट अभी हम बहुत श्योर है कि हमें किस टाइप की स्ट्रैटेजीज करनी है और कौन सी स्ट्रैटेजी कहाँ पे यूज़ करती है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि एक स्ट्रैटेजी हर जगह नहीं चलती, ठीक है।
हम्म।
हर जगह की स्ट्रैटेजी हर कस्टमर में, जैसे मैंने बोला मदर्स के लिए एक डिफरेंट स्ट्रैटेजी है, टीनेजर्स को टारगेट करने के लिए एक अलग स्ट्रैटेजी है, डिफरेंट मार्केट प्लेसेस की डिफरेंट स्ट्रैटेजी है।
कुछ आपने जो यूज़ करा हो?
हमने आ, हमने दोनों करी, हमने एक्चुअली सब कुछ करा है।
हम्म।
मैं मैं आपको क्यों ना बोलूँ कि हमने ये नहीं किया और ये किया। हमने कुछ स्ट्रैटेजीज करी उसमें हम फेल हुए, कुछ स्ट्रैटेजीज करी हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला।
हम्म।
एक बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी ये हो सकती जो मैंने आपको बताया कि हमने एज फाउंडर्स अपनी खुद की वीडियोस बना के खुद को खुद प्रोडक्ट को एक्सप्लेन करा, उससे बहुत स्ट्रैटेजी हमारी अच्छी चली, जहाँ पे हम प्रोडक्ट को एक तरीके से खुद बेच रहे हैं।
हम्म।
हमने वीडियोस बनाई जहाँ पे हम प्रोडक्ट पीरियड पैंटी के बारे में या ब्रा के बारे में या जो भी हमारे प्रोडक्ट है उसके बारे में हम बता रहे हैं। That was that is a very good way of trying to sell your product, क्योंकि वहाँ पे आप एक कनेक्ट बना रहे हो, आप सिर्फ प्रोडक्ट नहीं बेच रहे।
ओके।
उसके अलावा आप uh, सही टाइम पे सही, आपको एक स्ट्रैटेजी सबसे ज़रूरी होती है कि जब आप सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट डालते हो किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, कई बार बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट होता है कि जब आप एक प्रोडक्ट के बारे में पोस्ट डालते हो तो वो प्रोडक्ट आपकी वेबसाइट पे आउट ऑफ स्टॉक चल रहा होता है या कहीं और गुमा हुआ होता है, वो डिस्कनेक्ट रहता है।
हम्म। ओके।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है कि जब आपकी जो सोशल मीडिया टीम है या आपकी और सेल्स टीम है, उनके बीच में जो कनेक्ट है वो बहुत ज़रूरी रखना ज़रूरी होता है।
ओके।
क्योंकि कई बार आप अगर किसी भी चीज़ में, क्योंकि वो फिर आप जो बूस्ट कर रहे हो या उस पर आप पैसा लगा रहे हो एडवर्टाइजमेंट में, वो अब वेस्ट है, क्योंकि वो प्रोडक्ट उस तरीके से प्रेजेंटेड ही नहीं है आपकी वेबसाइट पे उस टाइम पे।
हम्म हम्म
तो वो कनेक्ट एक स्ट्रैटेजी है जो आपको मेक श्योर करनी है। जो भी आ, ये सुन रहे हैं या जो भी आगे अपनी स्ट्रैटेजी करना चाहते हैं, वो मेक श्योर करें कि जब भी आप कुछ भी प्रमोट कर रहे हो परफॉर्मेंस में या ब्रांडिंग में, मेक श्योर करो जिस प्रोडक्ट के बारे में आप बात कर रहे हो उसका प्रेजेंस आपके जो भी मार्केट प्लेसेस हो गया या जो भी आपके सेलिंग प्लेटफॉर्म्स हो गए उसमें उसकी विजिबिलिटी मैक्सिमम हो at that point of time.
Okay ठीक है।
And अपने प्रोडक्ट के बारे में खुद जितना आप बात और एक्सप्लेन कर सकते हो, that works best.
Shark Tank के एपिसोड में आपने कुछ बोला ही नहीं था और आपकी जो को फाउंडर वानी, राइट, वो ही बोल रही थी।
जी जी
तो हमने तो वैसे पंद्रह बीस मिनट के आसपास का क्लिप देखा, वो ड्यूरेशन क्या पंद्रह मिनट का ही था या लंबा था?
जी। नहीं नहीं, ड्यूरेशन तो हमारा, सो आपको मैं स्टार्टिंग से एक थोड़ा ब्रीफ देती हूँ, जहाँ पे हमारा एक तीन मिनट की हम पिच तैयार करते हैं जो हम खुद भी बनाते हैं और सोनी की टीम हमको, जो क्रिएटिव टीम है वो हमें हेल्प करती है।
हम्म प्रैक्टिस करवाती है। हम्म
प्रैक्टिस के अलावा उसको मोल्ड करती है इन अ वे जो कस्टमर फ्रेंडली हो, ऑडियंस फ्रेंडली हो, जिन इतना क्रिस्प हो जिसमें लोगों को एज सरल तरीके से समझ इंफॉर्मेशन हो ताकि उनको समझ में आ सके।
हम्म
वो उन्होंने हमको बनाया, वो हमने पिच दी तीन मिनट की। उसके बाद उस पिच के बाद क्यू एन ए सेशन होता है। वो क्यू एन ए सेशन कुछ आज से आधे पौने घंटे तक चलता है।
क्यों ने जजेस के जजेस के साथ?
हाँ, जजेस के साथ क्यू एन ए सेशंस होता है जहाँ पे वो आपके ब्रांड के बारे में पूछते हैं, वो आपके नंबर्स के बारे में पूछते हैं, जहाँ पे आप देखोगे वानी और उन जजेस के बीच में कम्युनिकेशन काफ़ी चल रही थी।
ओके। हम्म
तो वो कुछ आधे पौने घंटे में जहाँ पे वो हमारी स्टोरी के बारे में भी, हमारे बैकग्राउंड के बारे में भी समझते हैं, business के बारे में समझते हैं, हमारे विजन के बारे में समझते हैं, क्या हमारी आज की डेट में इन्वेस्टमेंट लेवल है, हम किस बूटस्ट्रैप्ड है या ऑलरेडी फंडेड है, वो सब चीज़ें डिस्कस होती हैं उसमें।
हम्म हम्म हम्म
वो पूरा डिस्कशन कुछ आधे पौने घंटे का होता है, उसमें से वो क्लिप करके पंद्रह मिनट का एक डेट उसमें कंटेंट निकालते हैं जो प्रेजेंट करते हैं, एयर करते हैं।
ओके, तो मतलब ऐसा है कि उस टाइम आपने भी बोला होगा लेकिन वो क्लिप टीवी पे नहीं आया।
यस यस,
हम्म और ऐसा क्यों था कि उनको फीडबैक मिला था कि आप बहुत बोलती है?
क्योंकि नंबर्स का बहुत कॉन्ट्रडिक्ट वो हो रहा था, टू एंड फ्रो जा रहा था।
हम्म
business को लेके कुछ चीज़ें थी जो उनको नंबर वाइज वानी एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही थी, और but having said this, ये कॉन्वर्सेशन हमारे साथ पहले भी हुई है और हमें मैं बार बार बोलती हूँ लोगों को कि जब भी आप किसी से भी बात करो, this is a very normal thing, क्योंकि हम ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट और फंडिंग इकोसिस्टम में रहे हैं।
हम्म
आप किसी भी इन्वेस्टर के पास जाओ या किसी वीसी के पास जाओ, एंजल के पास जाओ, जो भी आपके सामने आपके पैसे देने के लिए या फंड इन्वेस्ट करने के लिए बैठे हैं, आपके साथ ऐसी कॉन्वर्सेशन ही होती है।
हम्म।
ये नॉर्मल है, क्योंकि वो टीवी पे हुई तो लोगों ने उसका कुछ क्रिएट कर दिया, बट वही number to and fro to and fro रहता है, क्योंकि जो भी कोई इन्वेस्ट करना चाहता है वो उसमें कमा के निकलना चाहता है, इसलिए उस पर इन्वेस्ट करना चाहता है।
हम्म। हम्म।
और वो धंधा कितना प्रॉफिटेबल है या कितना उसको धंधा कमा के देगा वो समझना है उनको, और हमको अपना धंधा बेचना है।
हम्म। हम्म।
तो नंबर की तो तलवारें निकलेंगी ना, कि अगर आपको इन्वेस्टर बोल रहा है कि नहीं मेरा पैसा नहीं निकलेगा और हमें उसको एक्सप्लेन करना है नहीं तुम्हारा पैसा इसलिए निकलेगा क्योंकि हम ये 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 चार चीज़ें कर रहे हैं और ये चार चार चीज़ें हम जब आप पैसे दोगे उसके बाद करेंगे जिसके वजह से आपका पैसा निकलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, अमन ने बोला था मेरा पैसा नहीं निकलेगा।
हाँ, तो वो एक्सप्लेनेशन तो हमें पता है ना, और हमें अपने धंधे के बारे में पता है।
हम्म। हम्म।
जो सामने पैसा लगा रहा है उसको तो नहीं पता, उसको समझाना है क्योंकि वो अपना पैसा लगा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो कॉन्वर्सेशन और वो वॉर ऑफ नंबर्स और तो चलेगी चलेगी, और वो सिर्फ Shark Tank के ना आप किसी के पास भी जाओगे वो चलती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो सिर्फ हमारे साथ सिर्फ Shark टैंकर्स के साथ नहीं हुई थी, जब हमने मैनकाइंड के साथ करा था या हम किसी के साथ भी करते हैं या आप किसी के साथ आगे भी करोगे। डीडी क्या होता है, क्यों इतना ड्यू डिलिजेंस जहाँ पे आपकी पूरी ऑडिट होती है नंबर्स की, वो क्यों होती है? क्योंकि उनको एक एक चीज़ समझनी ज़रूरी होती है कि अगर आपका इतना रिटर्न हुआ या इस प्लेटफॉर्म पे इतनी सेल हुई, इतना आपने परचेज करा, इतना आपने इन्वेस्ट करा, वो क्यों किया, वो करने के बाद क्या प्रॉफिट में इफ़ेक्ट हुआ, क्या लॉस में इफ़ेक्ट हुआ, और अगर लॉस में इफ़ेक्ट हुआ तो क्या वो प्रॉफिट में कन्वर्ट आगे जाके होगा।
हम्म।
वो इतने सारे टू एंड फ्रो नंबर्स हैं और एक धंधा एक्सप्लेन करना कोई आसान नहीं है।
हम्म।
कोई अगर कोई बना रहा है और एंटरप्रेन्योरशिप सब कहते हैं इट्स वेरी डिफिकल्ट, तो वो डिफिकल्टी <laughs> एक्सप्लेन करनी भी तो है ना, तो उसमें तो चैलेंज है और टू एंड फ्रो रहेगा।
है डिफिकल्ट। हम्म।
तो अगर आप, और क्योंकि your business is your business, तो आपको कन्विंस करना है लोगों को, आप कस्टमर को कन्विंस कर रहे हो ना, तो आपको इन्वेस्टर को भी कन्विंस करना है।
हम्म। अल्टीमेटली सामने वाले की जेब से अगर पैसा निकालना है तो आपको अपने धंधे पर कन्विक्शन प्लस कन्विंसिंग दोनों आना चाहिए।
बिल्कुल आना चाहिए, और क्यों नहीं आना चाहिए।
हम्म।
मुझे तो लगता है कि हर business ओनर को, हर एंटरप्रेन्योर को you know उसके उस पे जाके बोलना चाहिए कि भाई मेरा धंधा ही सबसे बेस्ट है और है।
तो डू यू थिंक कि आप अमन या और जो लोग थे, जो लोग इन नहीं हुए, उनको आप कन्विंस नहीं कर पाए या उनको समझ नहीं आया?
हाँ।
अपने अपने इन्वेस्टमेंट्स और अपने अपने इंडस्ट्री को लेकर सबको uh, सबको इंटरेस्ट होता है।
हम्म।
I think Aman already इस इनरवेयर मार्केट में इन्वेस्टेड थे, इस पर्टिकुलर सिमिलर कैटेगरी में इन्वेस्टेड थे, शायद वो उससे खुश नहीं थे, शायद उन्होंने मेंशन भी किया था बट आई थिंक वो एयर नहीं हुआ।
ओके। ओके।
uh, वो एक उससे खुश नहीं थे, तो उस कैटेगरी को उनको समझ नहीं आ रही थी, विच इज़ फेयर इनफ।
हम्म।
ठीक है, हमें भी कुछ चीज़ अगर कभी नहीं समझ में है या हमने किसी सिमिलर, जैसे फॉर एग्जांपल मार्केटिंग एजेंसी लगा लो फॉर अ एंटरप्रेन्योर, एक मार्केटिंग एजेंसी आई, उन्होंने सब गड़बड़ कर दिया, ठीक है, और हमें लगता है कि यार मार्केटिंग एजेंसी तो बहुत ही वो, हमने एक वो बना लिया, एक इमेज बना ली कि मार्केटिंग एजेंसी तो गड़बड़ कर देती है, खुद कर लो, इन हाउस ले लो टीम और बना लो, तो हमने वो इमेज क्रिएट कर ली ना।
हम्म। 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 हम्म।
अब कोई और मार्केटिंग एजेंसी हम कहेंगे यार नहीं हमें नहीं करना। So it's just one of those things कि ऑलरेडी आपका एक, एक एक्सपीरियंस गड़बड़ रही है उस इंडस्ट्री में, तो आप उस इंडस्ट्री में नहीं जाते हो।
हम्म। हाँ, right.
Similarly everybody has their own understanding of category, तो ज़रूरी नहीं है कि uh, उनको हमारा समझ, उनको हमारा business नहीं समझ में आया या अच्छा नहीं लगा, उस वक्त उनको उस पर नहीं डालना था पैसा, तो उन्होंने नहीं डाला, मे बी बाद में डालेंगे या नहीं डालेंगे, दैट इज़ कम्प्लीटली आपका पैसा है यार, उनका पैसा है, वो जिनको जहाँ डालना है वो डालेंगे।
hmm. हम्म। हम्म। क्या ऐसा होता है कि अ, इतने एक्सपीरियंसेस जजेस जब सामने बैठे हैं तो नर्वसनेस भी आती है?
अ, अपने अगर कोई और टॉपिक होता है ना तो नर्वसनेस आती है, बट अगर डीचिका के बारे में बात करनी है तो नर्वसनेस नहीं, क्योंकि उस डीचिका के बारे में हमारे अलावा और किसी को नहीं पता उतने अच्छे तरीके से।
हम्म। आ,
तो जिस चीज़ में आपकी core and your breathing something, मतलब वो हम सांस ले रहे हैं डीचिका, उसके बारे में ही तो बात करनी है, उसके बारे में किसी और को हमसे अच्छा किस कैसे पता।
हम्म। ये अच्छी लाइन आपने बोली कि आप अपने ब्रांड को ब्रीद कर रहे हो।
हाँ, हर कोई कर रहा होता है, आप जो भी कर रहे हो अपने ब्रेड एंड बटर के लिए या जो भी इतने ग्राउंड लेवल से कर रहे हो, हर कोई कर रहा होता है।
हम्म।
रातों की नींद क्यों उड़ती है लोगों की? क्योंकि रात को बैठ के वो उसके बारे में सोच रहे हैं। दिन की चैन क्यों उड़े हुए हैं? क्योंकि दिन में खाना टाइम, खाना खाते टाइम आप उसी के बारे में सोच रहे हो।
हम्म, ट्रू। तो अभी भी क्या ऐसा होता है?
बिल्कुल होता है और होता रहेगा, क्यों नहीं होगा, हमेशा होगा, क्योंकि एक विजन है, हम एक चीज़ बना रहे हैं and the journey is very long. It is not stopping till Shark Tank. Shark Tank is just one of the, uh, milestones in our journey.
hmm.
हमारी जर्नी तो बहुत लंबी है।
तो अभी आपके रूटीन में कैसा रहता है? रूटीन कैसा रहता है?
हाँ, रूटीन तो काफ़ी बिजी रहता है। मैं uh, एक मदर हूँ ऑलरेडी, uh, दो छोटे बेबीज़ के, एक मेरा बेबी एक साल का अगले महीने होगा और दूसरा लड़का मेरा दो साल का होगा अगले महीने।
हम्म। ओके। हम्म, हम्म,
So I have two toddlers, infant toddlers to take care of. तो मेरा रूटीन इस तरीके से होता है, I have a good ecosystem. Thankfully हम इंडिया में रहते हैं तो हमारे ग्रैंड पेरेंट बच्चों के हैं साथ में, और we have a lot of domestic help जिससे हम uh, कर सकते हैं उस तरह। और फैमिली सपोर्ट एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है रूटीन में, कि आज भी जैसे मैं अगर पॉडकास्ट कर रही हूँ तो मेरे हस्बैंड घर पे हैं और वो देख रहे हैं आज, इसीलिए मैं वीकेंड जी मेरे business मेरे business में भी हैं और उनका अपना भी business है, फैमिली business चलता है, मशीनरी एक्सपोर्ट का उनका फैमिली business है जो हमारा जनरेशन थर्ड जनरेशन business है।
हम्म, हम्म। तो हस्बैंड आपके business में साथ हैं? ओके।
उसके अलावा रिसेंटली वो डीचिका में भी इन्वॉल्व हुए हैं एंड वो फुलफिलमेंट एंड ऑपरेशंस देखना शुरू करा है उन्होंने।
हम्म,
ऑफलाइन वो पूरा मैनेज कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि offline is a very very consuming vertical, तो वहाँ पे, और वो बहुत स्लो वर्टिकल है, उसकी बिल्कुल ऑफलाइन और ऑनलाइन दो बहुत अलग दुनिया है, तो उसके लिए एक डेडिकेटेड ब्रेन हमने वो देख रहे हैं उसमें।
हम्म, ओके। तो आपने बोला स्लो है ऑफलाइन, ऐसा क्यों?
बिल्कुल स्लो स्लो इसलिए है, एक तो सबसे बड़ी बात आ, आ, उस it's a very high capital intensive business vertical कि आपको बहुत ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, बहुत पैसा चाहिए ऑफलाइन में आने के लिए और उसको इस्टेब्लिश करने में लिए।
हम्म,
और ऑफलाइन एक बहुत ही रिलेशनशिप बिल्डिंग business है।
हम्म,
ऑनलाइन काफ़ी डिफरेंट है। ऑनलाइन स्ट्रैटेजीज, नंबर्स उस तरीके से प्रोग्राम होता है। ऑफलाइन में आपको अगर जाना है तो आपको सिर्फ कस्टमर से नहीं बात करनी, कस्टमर से तो आप पहुंच ही नहीं रहे हो। सबसे पहले तो आप डिस्ट्रीब्यूटर्स को साथ इंटरैक्ट कर रहे हो, उनको बेच रहे हो, उसके बाद आप रिटेलर्स को बेच रहे हो।
हम्म,
और अगर जैसे ऑनलाइन में हम कहते हैं कस्टमर इज़ द किंग ना, तो ऑफलाइन में रिटेलर इज़ द पर्सन.
आ,
आपको अगर रिटेलर मान जाए, आपका प्रोडक्ट कन्विंस हो जाए, आपका प्रोडक्ट में दम है, तो आपका प्रोडक्ट बिकेगा, फिर तो वो बेच देगा।
फिर तो वो बेच ही देगा। हम्म,
अगर आपका रिटेलर कन्विंस नहीं हुआ ना, तो आप कुछ भी कर लो, नहीं होगा आपका कुछ भी।
हम्म,
और रिटेलर्स इतने इत, आ, इतने ज़्यादा देसी और ट्रेडिशनल है ना, जैसे आपने वो चीज़ मेंशन करी inner वेयर कैटेगरी को लेके, वो जो प्रॉब्लम है ना, वो वहाँ पे हमें चैलेंज बहुत बड़ा फेस होता है।
हम्म, वो कैसे?
कैसे होता है ये, क्यों मेरे हस्बैंड भी आए ऑफलाइन में, क्योंकि आपको कोई डिस्ट्रीब्यूटर लड़की से बात करता ही नहीं है, कोई रिटेलर लड़की से बात करेगा ही नहीं। It's a very male chauvinist and very male dominated industry, innerwear offline, सॉरी industry, innerwear industry.
ऐसा सारे ब्रांड्स के साथ है? ऐसा सारे ब्रांड्स के साथ है? अच्छा,
और ये मैं सिर्फ जनरल ट्रेड की बात कर रही हूँ, मॉडर्न ट्रेड की बात नहीं कर रही हूँ।
और ऐसा क्यों है?
बहुत देसी हैं, बहुत क्लोज्ड है माइंडसेट, बहुत क्लोज्ड माइंडसेट है।
ओके।
वो उनको नहीं लगता कि वो धंधा लड़की के साथ कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, वो इक्वेशन ही नहीं उनकी मैच करेगी, वो आपसे कॉन्वर्सेशन ही नहीं करेंगे।
ओके। तो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर के या किसी भी प्रोडक्ट को लेकर के?
क्या इंडस्ट्री को लेके, अब मुझे इसी इंडस्ट्री का पता है, इसी इंडस्ट्री में अगर इनरवेयर को लेके आप किसी डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाओ या किसी रिटेलर के पास जाओ, सो जो प्रॉबेबली, प्रॉब्लम आप लगाओ यूपी के एक छोटे से गांव में या एमपी के एक छोटे से गांव के रिटेलर के पास आप नहीं जा सकते, वो आपको नहीं अटेंड करेगा।
अच्छा, अच्छा। ओके।
ये बहुत क्लियर है।
हम्म।
आपको आ, एक मेल फेस, हमने ये फेस किया है, and that is the reason why we need.
हम्म।
But जब आप सेल्स uh, वालों की बात करते हो, I we have seen the difference कि जब सेल्स में हमने शॉप फ्लोर पे लड़की रखी है सेल्स एग्जीक्यूटिव, उसने बहुत बेटर परफॉर्म किया है।
हम्म।
क्योंकि वो क्यों कर रही है? क्योंकि वो कस्टमर से डील कर रही है।
ओके, ओके, ओके। हाँ।
पर जब आपको रिटेलर से डील करना है और आपको डिस्ट्रीब्यूटर से डील करना है, it is a very male dominated industry, ठीक है।
हाँ।
वो एक चैलेंज आता है फीमेल और मेल में। उसके अलावा इतना रिलेशनशिप बिल्डिंग है, आप खुद सोचिए, एक आठ बाई आठ की दुकान है, ठीक है, वो एक पर्टिकुलर बहुत सालों से उसका कस्टमर बना हुआ है जो आता है, लोकल लोकेलिटी स्टोर की बात कर रहे हैं हम, वो अपने कुछ ब्लॉक्स हैं या कुछ एरिया है, वहीं के कस्टमर आते हैं, उससे सबका सामान खरीदते हैं, उनको पता है उनको क्या सामान चाहिए।
हम्म।
और इनरवेयर एक कैटेगरी ही ऐसी है कि जिसको कोई प्रोडक्ट या कोई आर्टिकल समझ में आता है वो वही जाता है, चाहे उसको आउट ऑफ द वे जाना हो। इसी से कहते थे वेरी स्टिकी कैटेगरी।
हम्म।
अगर आपका एक बार कस्टमर बन गया, वो आपका कस्टमर लॉयल्टी बहुत स्ट्रॉन्ग है इस कैटेगरी में, तो वो कस्टमर बनाना मुश्किल होता है, पर एक बार अगर बन गया तो वो आपका कस्टमर लाइफ लॉन्ग के लिए रहता है।
ऐसा क्यों है इस कैटेगरी में?
आप खुद सोचिए, अगर आप इनरवेयर पहनते हो, अगर आपको एक इनरवेयर समझ में आ रहा है, आप कितना एक्सपेरिमेंट करते हो ब्रांड्स के साथ?
हम्म।
आप पर्सनल लेवल पे सोचिए, मेंस ले लो, विमेन ले लो, किड्स ले लो,
हम्म, हम्म। Due to comfort.
Due to comfort आपको एक पर्टिकुलर स्टाइल अगर समझ में आ रहा है, आप इतना दिमाग नहीं लगाते, आप कहते हो मुझे यही कंफर्टेबल है, क्योंकि that is your first skin,
हम्म। hmm, hmm.
it is your first skin, it has to be as comfortable as your skin, right? तो जो कंफर्ट आपको लेवल एक पर्टिकुलर आर्टिकल से आ गया, आप वो ही पहनते जाते हो।
हम्म।
इसीलिए तो इतना चैलेंजिंग है इस मार्केट को पेनिट्रेट करना और इस मार्केट को क्रिएट करना। और ब्रांड बिल्डिंग क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है?
हम्म।
क्योंकि innerwear is not about selling a product, it's about connecting, create, creating a connection with your customer, creating a trust, creating a connection, एक बॉन्ड बनाना होता है।
Creating a trust. हम्म।
तो डीचिका एक बॉन्ड बनाती है, प्रोडक्ट नहीं बेचने पे हमारा ज़्यादा फोकस है। प्रोडक्ट तो हम बेच रहे हैं क्योंकि हम वो बॉन्ड बना रहे हैं, इसलिए प्रोडक्ट बिक रहा है।
आपने जो रिटेलर का बोला, तो अल्टीमेटली रिटेलर तो फीमेल से ही डील कर रहा है, एंड कस्टमर तो उसके फीमेल ही है, बट वो इधर से किसी मेल से कनेक्ट करना चाहता है।
एग्जैक्टली, खरीद, दैट्स राइट। इसीलिए मेजर इंडस्ट्री, जैसे मैंने आपको पहले भी बोला, major industry is a male dominated industry. Maximum, uh, brands, uh, are, uh, behind the chair is a, is a man who is making a product for them.
hmm.
How many, हम, how many big brands और a good P and L brand, मतलब अब मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, अम, 20 करोड़ ऊपर, 10 करोड़ के ऊपर टर्नओवर वाले ब्रांड्स का, uh, you'll hardly find, I don't know any brand, मतलब मैं इंडस्ट्री में हूँ, मुझे नहीं पता ऐसा कौन सा बहुत बड़ा ब्रांड है जो स्टैब्लिश कर चुका है अपने आप को और एक लड़की उसको कर रही है।
हम्म। ओके।
तो, अ, वो, और वो बहुत ज़रूरी है करना, और क्योंकि ये मेल डोमिनेटेड इंडस्ट्री है तो उसमें अपना पैर डालना और अपना, मैं एज जैसे मैं प्रोडक्ट बनाती हूँ तो जब मैं मैन्युफैक्चरर्स के पास जाती थी, अ, सामान खरीदने, और क्योंकि मेरी एज उस टाइप पे थी, मैं अपनी अर्ली ट्वेंटीज़ में थी और लड़की थी, तो मेरे को बहुत डिफ़िकल्टी हुआ। लोग मुझे बोलते थे, अम, आप क्या काम करते हैं अपनी कंपनी में, आपके बॉस कौन है, आप, अ, आप ज़रा मुझे अपने बॉस से बात कराइए पेमेंट को लेके, ऑर्डर कर।
हम्म।
उनको लगता था मैं कोई मर्चेंडाइज़र हूँ या कोई डिज़ाइनर आ गई हूँ उनके पास।
ओके।
तो वो एक, अ, मेंटालिटी है इंडस्ट्री की, यू नो, इकोसिस्टम की, जिसको हमने, जिस one of the very main reasons की वो एक स्ट्रगल करके वो भी मैंने पार किया है, एस्टैब्लिश करा है कि अगर मैं वहाँ गई हूँ और मैं बैठी हूँ तो लोगों ने मुझे, अ, एक एम्प्लॉय या एक डिज़ाइनर, एक जूनियर लेवल स्टाफ की तरह ट्रीट नहीं करा है, क्योंकि एंड ऑफ द डे जब उनको दिखता था ना, और बहुत फ़नी चीज़ भी होती थी ये सारी, ऑब्वियसली मैं वहाँ जाती थी, मैं ऑर्डर प्लेस कर देती थी, ऑर्डर के लिए तो मना नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड ऑफ द डे सब कुछ बात बात कर लिया, जब उनको चेक आता तो चेक में मेरा साइन होता था।
हम्म। ओके।
<laughs> So, you know, all these things that happened and that is a part of our journey.
हम्म। hmm.
और I think हर इंडस्ट्री में हर लड़की के अपने चैलेंजेस होते हैं। वो चैलेंजेस बहुत लोग बात नहीं करते हैं, बट वो चैलेंजेस रियल हैं।
हम्म।
Apart from, uh, giving, uh, managing your family, managing a business, uh, in fact why Vani was talking numbers, because लोग करते हैं, women don't know numbers.
Hmm.
And why does women don't know numbers? We will know numbers and we will talk numbers. क्यों नहीं बात करेंगे? हमें क्यों, हम कोई कम थोड़ी ना है।
हम्म।
तो ये जो छोटे-छोटे टैबूज है ना, these are the back end taboos and the industry taboos.
इनफैक्ट हम लोग एक बार बहुत पहले 2018 के टाइम शायद हम लोग वीसीज के पास गए थे इन वेरी इनिशियल डेज। तो किसी ने हमें बोला था कि आप लोग तो एक इंस्टाग्राम ब्रांड बना रहे हो, मेरी वाइफ भी ज्वेलरी बेचती है इंस्टाग्राम पे।
क्या मतलब ये इंस्टाग्राम ब्रांड का?
वो एक उस टाइम पे ना इंस्टाग्राम इनिशियली था कि एक छोटा स्केलेबल नहीं है, कि ये तो बस घर में टाइम पास के लिए हॉबी की तरह एक ब्रांड चला रही है, तो कितना स्केल हो जाएगा, इस पे इन्वेस्ट करने का क्या फ़ायदा।
ओके। हम्म। हम्म।
तो वो सब भी हमें सुनने को मिला है।
हम्म।
ठीक है।
और ये हैंडल कैसे किया आपने?
हैंडल, हैंडल हमने किया कि उस वो एक्चुअली ये सब चीज़ें ना हमको और पावर देती हैं कि जब हम घर जाते हैं ना, you know what, अब हम देखो बताएंगे, अब घर करके दिखाएंगे।
हम्म। अब करके दिखाते हम्म।
तो I think ये सब चीज़ें भी ना जब होती है तो उस टाइम तो गुस्सा आता है, बट ऐसे लगता है कि अब आज जब मैं बैठ के उसके बारे में बात कर रही हूँ ना, तो मुझे लगता है ये भी एक वो होते हैं ना पुश, बेटर करना के लिए, परफॉर्म करने के लिए।
हम्म। हम्म।
When in your low days, जब आप, जब आप लो होते हो, जब आप डीमोटिवेटेड होते हो, जब आपको लगता है कि ये क्या कर लिया और क्या होगा, तब लगता है ये सब चीज़ें जब होती है ना तो लगता है नहीं हमें करना है, क्योंकि हमने एक कुछ स्टार्ट करा है and we have to prove ourselves.
हम्म।
And ये मे बी उस जो इंसान ने मुझे वो बात बोली वो शायद उसे मैं लाइफ में कभी मिलूंगी नहीं, and it doesn't matter to me.
हम्म।
उसके अगर शायद मैं अगली बार उससे कभी मिलूंगी तो उसको याद भी नहीं होगा उसने मुझे ये बात बोली है, पर उनकी वो बात का इम्पैक्ट मेरी लाइफ में या मेरी एंटरप्रेन्योर जर्नी या डीचिका पे क्या आ रहा है वो कुछ सालों बाद पता चलता है।
हम्म। आपकी बातों से मुझे समझ में आ रहा है काफ़ी स्ट्रांग माइंडसेट आप कैरी करते हो, तो ये इसका, इसके लिए क्या करते हो आप, या ऐसा ही है बचपन से? एक डर नहीं है आपको सोसाइटी को लेकर के, अपने ब्रांड के लिए बहुत कन्विक्शन है आप में, प्लस लोगों के रिजेक्शन की परवाह नहीं है आपको।
दस साल का स्ट्रगल, दस साल की लर्निंग्स, दस साल की रिजेक्शंस और बहुत सारी मेहनत और डेडिकेशन और कुछ करने का और उसको बनाने का, क्योंकि you know end of the day, जब हमने ये स्टार्ट किया था हमें पता है कि जब जैसे जब हमने वो चेंज किया था पिवट, जहाँ पे हम किड्स वेंचर से डीचिका इनरवेयर में आए, तो हमें पता था, हमें ऐसे हमने एक बैठे-बैठे एक दिन ये नहीं सोचा कि चलो आज इनरवेयर बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
एक बहुत ही वेल रिसर्च्ड और थॉटफुल, अ, अ, वो था हमारा प्लान था, जहाँ पे हमने सोचा था ये बहुत बड़ा गैप है और ये गैप सिर्फ इंडस्ट्री में इस एज ग्रुप के लिए ब्राज या इनरवेयर बेचना नहीं था, ये गैप था ये टैबू के बारे में, ये गैप था सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, ये गैप है जहाँ पे हम एक एक अवेयरनेस क्रिएट करना चाहते हैं, या हमारे अपने बच्चे हैं ना उनके आगे फ्यूचर में क्या है, हम सैनिटरी नैपकिन्स हर महीने हम यूज़ करके डंप करते हैं।
हम्म।
It is criminal. The carbon foot carbon footprint that it is creating for our future generation is criminal. Why we got into reusable sanitary napkins and, uh, reusable period panties? Because we genuinely want. It is not because चलो कोई बेच नहीं रहा, इस मार्केट में दम है, प्रोडक्ट में दम है, सेल्स आ जाएंगी, वो तो आएंगी ही आएंगी, बट उसके, उसको एडुकेट करना लोगों को फॉर अ मोटिव कि वो जेन्युइनली हमारे एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट कर रहा है।
हम्म।
और सस्टेनेबिलिटी घर से स्टार्ट होती है। सस्टेनेबिलिटी में वर्क करना, आज आप स्कूल्स में जाओगे या आप लोगों में इन घर में बात करोगे, आप गार्बेज बैग्स को लेके, गार्बेज को लेके, प्लास्टिक को लेके, these are just one of the initiatives. And sanitary products are your basic essentials. अगर आप उस पे ही एक वर्क कर सकते हो और कुछ इम्पैक्ट कर सकते हो तो क्यों नहीं। तो ये जो कॉजेज़ हैं ना, वो उस पे उसको इम्प्लीमेंट करना और उसको वो वर्क करना और उसको बड़ा बनाना, वो जो हमको किक मिलती है वो करना, उसके पीछे जाने की, वो I think it just keeps you running.
अभी आपने बोला नॉन यूजेबल आर क्रिमिनल्स, ऐसा क्यों?
Non disposable, Non disposable,
non disposable. hmm.
sorry disposable, I am so sorry, disposable sanitary napkins जो हम यूज़ करते हैं, uh, वो उनको डिकम्पोज होने में सालों लग जाते हैं।
ठीक है। हम्म।
और कितना यूज़ कर रहे हैं, मतलब every woman in this world is using a sanitary napkin और कितना डंप हो रहा है।
ओके।
और अगर हम प्लास्टिक फ्री जा रहे हैं हर तरीके से, अ, सब्जी लेने जा रहे हैं तो प्लास्टिक नहीं यूज़ कर रहे।
उनमें प्लास्टिक्स होता है?
सॉरी, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्लास्टिक है।
उनमें प्लास्टिक होता है? ओके।
आजकल रीयूजेबल भी, वो डिकम्पोजेबल भी आ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आ रहे हैं, बट उसको भी एक कुछ टाइम लगता है। It has its own education, it has its own status, but I think whatever you can provide. और रीयूजेबल वॉश करने का जो लोगों को हिच आता है वो क्यों आता है मुझे नहीं पता। अगर आप सैनिटरी नैपकिन यूज़ करते हो तो आपको ऐसे भी आपके कपड़ों में स्टेन आता है तो आप उसको भी वॉश करते हो। और पहले ज़माने में एंसेस्टर्स हमारे जो पहले वो भी वॉश क्लॉथ ही यूज़ करते थे। आज के डेट में एक बेटर लैब टेस्टेड प्रोडक्ट आपको अगर मिल रहा है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोडक्ट मिल रहा है, तो आप उसे क्यों नहीं यूज़ करोगे?
हम्म।
फिर आप कह रहे हो कि हवा ख़राब हो रही है, रहने लायक नहीं है। अगर नहीं है रहने लायक और ठीक करना चाहते हो तो घर से ठीक करो ना।
हम्म। ट्रू।
पहले के ज़माने में उस टाइम तो हवा अलग होती थी, लोगों को ये प्रॉब्लम्स नहीं होती थी। हवा इसलिए अलग होती थी क्योंकि वो चीज़ें करते थे हवा को साफ रखने के लिए।
हम्म।
अब आप ये बोलो कि ये गाड़ी मत चलाओ या ट्रेन में मत बैठो या ट्रक्स क्यों नहीं, क्यों चल रहे हैं या इंडस्ट्री बंद कर दो, वो तो एक बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। They have their own impacts and you want those things जहाँ पे वो इंडस्ट्री में वो सामान बन रहा है, उसके बिना भी नहीं आप चल सकते ना।
हम्म। ट्रू।
तो आप जो घर पे कर सकते हो वो करो, take smaller steps, give a better living to your future generation, do उतना कर लो बस।
hmm. Sharktank के पहले और Sharktank के बाद क्या फ़र्क आया business में?
Shark Tank के पहले मैं यहाँ नहीं बैठी बैठती थी पॉडकास्ट में।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो मेरा, अम, अ, मेरा फेस, जैसे मैंने आपको बोला, मैं बाहर आई, लोग मेरे को जाने, it is one of those tags, जैसे एक ऑथर, एक डॉक्टर, एक, एक टैग मिल जाता है, I am a Shark Tanker.
hmm.
तो, अ, recognition, opportunity to come out and talk about your brand, talk about your, uh, journey, talk about your struggle, make impacts in, um, uh, within the, uh, future generation, जो एंटरप्रेन्योर्स बनना चाहते हैं, न्यू एंटरप्रेन्योर्स को अपने जर्नी से कुछ लेसन्स शेयर करना।
hmm.
अगर मैं यहाँ पे आ रही हूँ और I am coming out because of Shark Tank, या Shark Tank as a platform भी वही कर रहा है, तो Shark Tank as a platform educate कर रहा है लोगों को about Entrepreneurship, about the struggles, about how somebody can create a company for themselves.
हम्म।
और सेम चीज़ तो बेसिकली एक बहुत बड़ा, अ, प्लानेट है जहाँ पे एक सर्टेन काम, एक सर्टेन एफर्ट हो रहा है, एक विजन है, उस प्लानेट में से लोग निकल रहे हैं और वही विजन को फैला रहे हैं। हम वही कर रहे हैं, हम उस पार्ट में से निकले हैं और जो हम Shark Tank as a holistic vision कर रहा है, हम ऑन एन इंडिविजुअल लेवल कर रहे हैं।
हम्म।
और जब मैं बाहर जाती हूँ, स्पीकर सेशंस में जाती हूँ, स्टूडेंट्स से बात करती हूँ, अ, न्यू एंटरप्रेन्योर्स से बात करती हूँ, मेंटर करती हूँ लोगों को, तो मेरा विजन ये नहीं होता कि मेरी शक्ल जा रही है और मैं डीचिका से के बारे में बात कर रही हूँ और probably that will convert me into a sale.
Hmm.
I think behind that practice I feel as a, there a very strong feeling that I have कि मेरी जो लर्निंग्स हैं या जो मैं करा है, मैंने बहुत मिस्टेक्स करी हैं, मैंने बहुत घाटे खाए हैं, बहुत धोखे खाए हैं लोगों से, सब कुछ करा है। और मोर और लेस हर एंटरप्रेन्योर अपनी जर्नी में ये फेस करता ही है।
80 लाख मिले थे आपको, उसका क्या किया या क्या कर रहे हैं?
जी, क्या किया ही कर रहे थे तक तो नहीं पहुंचा।
हाँ, मतलब business में कैसे क्या कर रहे हैं, ये तो बहुत, अ, अजीब तरीके से मैंने पूछ दिया, बट business में क्या?
<laughs> नहीं, वही मैं इसी उसी बात कर रही हूँ कि क्या कर रहे थे, वो आए और वो चले गए, क्योंकि रनिंग business है, जैसे मैंने बोला ब्रांड बिल्डिंग में हमने उसे यूज़ किया, मार्केटिंग में हमने, अम, बहुत सारी, अ, अ, इंगेजमेंट्स करी, बहुत सारे, अ, अ, तो बेसिकली क्या हुआ, Shark Tank के बाद क्योंकि हम उस जर्नी में थे, हमें एग्जैक्टली पता था कौन से प्लेटफॉर्म में कौन सी चीज़, जो हम स्ट्रैटेजीज़ की बात कर रहे थे, क्योंकि हमने बहुत सारी स्ट्रैटेजीज़ ऑलरेडी, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज़ हमने अपनाई थी, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज़ हमने टेस्ट एंड ट्रायल करी थी।
हम्म। हम्म।
अब हम उस स्टेज फेल हुई, तो अब हमें पता था कि ये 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 दस स्ट्रैटेजीज़ है जो हमको बेनिफिट कर रही हैं, जो हमको सेल्स ड्रिवन रही है, हमारी रोएस या हमारा जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इंक्रीज़ कर रही है, हमारा खर्चा कम हो रहा है, उससे हमारी कन्वर्जन रेट बेटर है।
बहुत सारी फेल भी हुई होंगी। हम्म। हम्म। हम्म।
हमने वो पैसा वहाँ पे लगाया और सेल्स बढ़ाई।
Okay, so all exhausted now, ऑल एग्जॉस्टेड, सारे खत्म?
हम हाँ आ, थोड़ा है।
ओके।
<laughs>
और, अ, विनीता ने फंड करा था ना, विनीता नमिता, तो उनकी कितनी गाइडेंस रही?
विनीता और नमिता ने फंड किया था। वेरी गुड एक्चुअली। आप Shark Tank का जितने भी जजेस वहाँ पे होते हैं उनकी जो नॉलेज है, जैसे हम लोग टीवी में देखते हैं कि वो जन जैसे वो खुद कहते हैं ना कि हमें पता है या हमने एक्सपीरियंस किया है, हमारी बात सुनो, वो सच है।
हम्म।
They have a ground level experience. They meet so many entrepreneurs. They go through so many business P and Ls and uh, due diligences. उनको in and out business failures और business successes के बारे में पता है। तो they are very good to help you and guide, and they are great mentors.
Hmm.
Like Vinita and Namita have helped us in a lot of things. One of the things जो उन्होंने ऑफलाइन के लिए बोला था, उसके बाद हम उनके पास गए, हमने उनसे ऑफलाइन के बारे में सजेशंस ली, ऑफलाइन के बारे में हमने उन्होंने हमें गाइड किया, जिससे हमारी चीज़ें बहुत बेटर और स्ट्रीमलाइन हुई।
हम्म।
उसके अलावा उन्होंने बहुत सारी हमको स्ट्रैटेजीज़ बताई, बहुत सारे तरीके बताए कि क्या हम सही कर रहे हैं, क्या गलत कर रहे हैं, उनसे हमने मिल के समझा। और नमिता के साथ इनफैक्ट मैं recently the Thapar entrepreneurial academy वो चलाती हैं, उनके साथ वहाँ पे मैंने कोलैबोरेट किया था as a speaker with students Shri Ram school में, और वहाँ पे भी मैं इंटरेक्ट कर रही थी स्टूडेंट्स के साथ, एंटरप्रेन्योर्स के साथ। तो I think all these exposures and जो वो हमको बताते हैं, उन्होंने हमको कुछ कुछ जैसे क्विक कॉमर्स में विनीता ने हमको हेल्प किया, तो ये सब चीज़ें हैं।
हम्म।
तो Shark Tank is definitely a great platform in your journey.
hmm.
वो एक्सेलरेट करता है आपकी जर्नी को, वो आपको हेल्प करता है। और इन योर जर्नी ना, हम लोगों ने जब स्टार्ट किया था हमारे पास कोई मेंटर नहीं था, हमारे पास कोई हेल्प नहीं थी, कोई बैक नहीं थी, जो मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। अगर लोग Shark Tank पे नहीं भी जा रहे ना, मुझे लगता है थ्रू लिंक्डइन और थ्रू मीटिंग पीपल, अगर आप पॉडकास्ट देख रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर कोई मेरा पॉडकास्ट देख रहा है, अ, मुझे कनेक्ट कर ले, ठीक है, या फिर कोई और पॉडकास्ट कर रहा है उनको कनेक्ट करे और उनसे बात करे कि हम ये काम स्टार्ट कर रहे हैं और हमको ये चैलेंजेस हैं, उनके कोई क्वेश्चंस हैं।
हम्म।
ऐसा कोई एंटरप्रेन्योर नहीं है या ऐसा कोई भी इंसान नहीं होगा जो एफर्ट करके शायद नहीं रिप्लाई करेगा। I am sure उनकी रिप्लाई लेट होंगी, but if somebody is a genuine person and is coming up and trying to create a difference, uh, make a difference in the industry, वो आपको help, like I am more than happy. I have helped so many entrepreneurs, uh, from colleges and schools who have come to me and asked me different things कि मैम हमको अपना प्रोडक्ट लिस्ट करना है अमेजोन पे, या मैम हम कैसे करें स्टार्ट, हमें लिस्ट करना है, how do we make, I talk to them and tell them.
हम्म।
कितना टाइम लगता है यार एक मैसेज या किसी क्वेरी सॉल्व करने के लिए।
हम्म।
मुझे पता है सब लोग बहुत बिजी हैं अपने अपने, अ, ब्रांड्स बनाने के लिए, but, uh, you can always be helpful. तो आई थिंक, uh, uh, वो एक, uh, अच्छा चैलेंज है जो विनीता नमिता के थ्रू हमें पता चला, and they are great, they, they have a lot of knowledge, I can't deny that.
हम्म। और ये शायद नवंबर में शूट हुआ था,
Uh, ये हुआ था, हाँ जी, शायद नवंबर में शुरू हुआ था, नवंबर दिसंबर।
तो अभी 8-9 महीने हो गए। तो ये, अ, उनसे जो आपको गाइडेंस मिली वो कैसे मिलजुल करके?
हाँ जी, हाँ जी, हम उनसे एक एक दो दो बार मिल चुके हैं और उनकी टीम से बात होती रहती है हमारी, we have access to them, तो चलता रहता है हमारा।
ओके। okay.
अ, फेब्रुअरी ट्वेंटी, ट्वेंटियथ फेब्रुअरी को अ, एयर हुआ था हमारा एपिसोड।
हम्म। हाँ, फरवरी, ठीक है।
हाँ, तो हम we got the money, we have interacted. A lot of times ऐसा होता है कि लोगों का, अ, कहते हैं कि, अम, हमारी डील हुई थी और एंड में डील, अ, मैच्योर नहीं होती है, बहुत बार ऐसी बात आती है।
ओके।
तो उनके अपने रीजंस होते हैं कई बार, जो उनकी ड्यू डिलिजेंस में प्रॉब्लम आ जाती है, जो ऑडिट होती है उनके नंबर्स में बाद में उस पर प्रॉब्लम आ जाती है, तो डील मैच्योर नहीं हो पाती है।
हम्म। तो क्या ऐसा भी होता है कि फंडिंग वहाँ पे अनाउंस कर दे और बाद में कैंसिल हो जाए?
बिल्कुल होता है,
ओके, तो जो डेटा आपने शेयर करा रहेगा उस टाइम पे वो डेटा में गड़बड़ी मिले तो?
बिल्कुल हाँ, कई बार गलती होती है बार बाद में, you know, जब हम और, क्योंकि आप देखो ना कि वो आप जैसे मैंने आपको बोला कि आधे घंटे से पौने घंटे, आधे सवा घंटे का एक, एक क्यू एंड ए सेशन होता है, उसके बाद इंटरेक्शन होती है, उसके बाद भी बहुत चीज़ें होती हैं, तो कई बार उसके बाद नहीं समझ में आता।
हम्म। हम्म। ओके।
तो जैसे मैंने आपको बोला, जैसे अमन मे बी, अ, मैं अपने केस की नहीं बात करी, किसी और की भी अगर बात करते हैं तो कोई फॉर एग्जांपल दो जजेस नहीं आए, अ, आपके उसमें इन्वेस्ट नहीं किया, मे बी बाद में आपको उन, उनको आपका business समझ में आता आ जाए, तो बाद में, हाँ, बाद में they can get in touch with you.
अच्छा, तो बाद में कर देते हैं, ऐसा भी होता है? Okay.
So it is the it's, it's, uh, any kind of, uh, uh, collaboration can happen.
Okay.
तो वो ऐसा कुछ स्टैंडर्ड नहीं होता, बट ये डेफिनेटली है कि जो हुआ है। और ऐसा भी होता है कि, अ, अ, लोगों ने शूट किया होता है सब कुछ, अ, और रिकॉर्ड हो चुका होता है और एयर भी नहीं होता,
ओके।
ये भी होता है। So those are different versions.
okay.
आप sharktank सीरीज कर रहे हो, I think you will get all kinds of stories.
हम्म।
<laughs>
तो आपने जैसा बोला कि वहाँ पे फंडिंग मिल गई और बाद में कैंसिल हो गया, तो ये कैंसिल वाली बात तो दुनिया को नहीं पता चलती, तो वो तो अपने आप को प्रमोट करता रहेगा मुझे फंडिंग मिली है, मिली है, मिली है।
Uh, पर उसके पास, हाँ वो बोलेगा, पर उसके पास कोई कंटेंट नहीं होगा ना, वीडियोस नहीं होगी, कोई कंटेंट पिक्चर्स नहीं होती है,
अच्छा, वो ऑन एयर भी नहीं होगा अगर बाद में कैंसिल हुआ तो?
वो ऑन एयर भी नहीं होगा। नहीं, सो जो कैंसिल होगा, हाँ उसमें होता है, उसमें वो अपना कंटेंट डालते रहते हैं और उनको फंडिंग नहीं मिलती है।
हाँ, ओके। नहीं मतलब टीवी पे आ गया अगर कैंसिल हुआ बाद में तो?
So there are two cases.
hmm,
कई बार ऐसा होता है कि आप शूट करते हो पर आपका टीवी पे नहीं आता है, ठीक है, और कई बार ऐसा होता है कि आप शूट हो जाते हो, आपका एपिसोड एयर भी हो जाता है, पर आपकी जो डील होती है वो बाद में क्लोज हो जाती है।
ठीक है। ओके, टीवी पे आने के बाद।
टीवी में आने के बाद later on in the stage वो क्लोज हो जाती है, प्रॉब्ली आपको पैसा नहीं मिलता है, आपकी डील क्लोज हो जाती है।
हम्म हम्म।
तो वैसे केसेस भी होते हैं।
तो ये क्लोज वाली बात फिर दुनिया को नहीं पता चली।
हाँ, वो नहीं पता चलती
आ, फिर वो अपने को प्रमोट करता रह सकता है।
वो उन, हाँ करते रहते हैं। उस केस में क्या होता है, शायद ऐसा होता है कि जो अ, सोनी या sharktank टीम होती है वो उनको बोलते हैं that you will have to withdraw all the pictures and episode, something like that.
आ, अच्छा, Okay.
और वैसे भी सोनी टीम एक सर्टन टाइम के बाद, लाइक अब हम अपने कंटेंट को, sharktank कंटेंट को नहीं यूज़ कर सकते,
यूज मीन्स कैसे?
सोशल मीडिया में वो वीडियोस नहीं यूज़ कर सकते। There is a contract, they just tell you to take it off.
एक लास्ट सवाल, अगर आपको इनसे फंडिंग नहीं मिली होती विनीता और नमिता से, तो आपके फेवरेट जज कौन होते?
मैं personally I was really looking forward for Namita and Vinita also.
hmm.
Aman was okay, वो Vani was more keen for Aman, but Vinita Namita personally मैं जाती थी और मैं खुश थी वो आई, क्योंकि one, it's a women focus. I really, uh, appreciated that board, boardroom में there were more women. Feminism मेरा कहीं ना कहीं बार-बार आ जाता है, uh, तो वो मुझे था। And more than that, the kind of knowledge and the kind of depth Namita has, and Nami, uh, and Vinita, because she is in a very similar product, similar brand.
hmm hmm Hmm
Sugar is a, uh, is a cosmetic, it's a D2C brand and she's done very well अपना offline और same communication से, uh, channel से गई हैं, ट्रेड, uh, जनरल ट्रेड के थ्रू।
हम्म हम्म
तो, uh, बहुत ही सिमिलर business है निम-, नमिता और, सॉरी, विनीता और हमारा।
हम्म
नमिता मुझे as a nature, as a person बहुत अच्छी लगती हैं, तो and she is, uh, for that matter, I have met her, she is a beautiful person.
हम्म।
तो उस चक्कर में मुझे I was very happy to have both of them and I we got them. तो मेरे फेवरेट वही थे जो हमें मिले।
वंडरफुल। हम्म, मज़ा आया आपसे बात करके, बहुत अच्छा लगा। Thank you for coming Richa, thank you very much.
Thank you so much for having me. It was great. I think I've, uh, uh, spilled my heart out.
हाँ, ओके, thank you.
<laughs> Most welcome.